हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं राहुल रंजन STUDY INDIA ADDA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों लोगों ने थंबनेल पे देख ही लिए होंगे दोस्तों कि यहाँ पे मैं आज जो इस वीडियो के माध्यम से आज इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ वो है दोस्तों Bihar police MOBILE SQUAD 2019 में जो वैकेंसी आया था, जिसका एग्जामिनेशन जो हुआ है दोस्तों 2 फरवरी 2020 को हुआ था, ठीक है। उसका दोस्तों मैं एक Expected Cutoff बहुत ही एनालिसिस किया हूं, उसके बाद एक Expected Cutoff मैं आपको बता रहा हूं। साथ साथ में मैं ये भी डिस्कस करूंगा दोस्तों उसका रिजल्ट कब तक आ सकता है, इसका मेरिट कैसे बनता है दोस्तों, physical process क्या है, सभी चीज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। बस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। और आपको और देख सकते हैं कुछ इस तरीका से आप लोग के लिए यहाँ पे cut off भी एक्सपेक्टेड तैयार करके बनाया गया है दोस्तों। और आपको ये भी पता होगा दोस्तों कि हम लोग जो है ये बिहार का एजुकेशनल चैनल है और यहाँ पे महत्वपूर्ण क्लासेज हम लगातार चलाते रहते हैं दोस्तों। साथ ही साथ आपको बिहार से रिलेटेड महत्वपूर्ण जितने भी महत्वपूर्ण खबरें होती है और जो इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड स्टूडेंट के नीड के लिए होते हैं दोस्तों, वो चीज़ सबसे पहले यहाँ पे दिखाया जाता है, ठीक है। और आप लोगों को पता होगा STUDY INDIA ADDA dot com में जो वेबसाइट है यहाँ पे क्लास का पीडीएफ फ्री में अपलोड कर दिया जाता है, जहाँ से स्टूडेंट यहाँ से फ्री में स्टडी मटेरियल को डाउनलोड करके अपने प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलते हैं हम लोग दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं csbc का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे हमसे हम लोग जो है कुछ इस तरीका के एडवर्टाइजमेंट जो हम लोग देखें दोस्तों, कुछ इस तरीका का जो एडवर्टाइजमेंट है आपको बिहार केंद्रीय चयन परिषद जो कि सिपाही भर्ती का दोस्तों जो कि आया था चलंत दस्ता सिपाही चार सौ छियानवे पोस्ट, जिसका एग्जाम 2 फरवरी को हुआ था दोस्तों। इसका हम लोग सबसे पहले देखने वाले हैं कि इसका जो है कि cut off एक्सपेक्टेड क्या होगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे दोस्तों कि इसका जो है मतलब physical process क्या है, इसका मेरिट कैसे बनता है दोस्तों, ठीक है। सभी चीज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और लास्ट में हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि इसका रिजल्ट कब तक आने की उम्मीद है। इसका दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका जो है और एग्जाम जो हुआ था दोस्तों, एग्जाम कुछ ऐसा नहीं कहा जा सकता कि एग्जाम जो है इजी हुआ था। इजी नहीं बोल सकते दोस्तों, मॉडरेट टू टफ ही बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ कुछ क्वेश्चन इजी भी पूछे गए थे, ठीक है, लेकिन मॉडरेट टू टफ ही बोल सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे आपको बता दें कि 5 गुना जो रिजल्ट देने वाला है दोस्तों इस, इसका जो है पीईटी में, जो कि टोटल चार सौ छियानवे पोस्ट है, तो चार सौ छियानवे का 5 गुना यानी 2480 के लगभग यहाँ पे पीईटी के लिए स्टूडेंट को क्वालिफाई करेगा। और आपको पता होगा कि इसका भी एग्जाम जो है, जो है आपको मेरिट जो बनेगा पीईटी के बेसिस पे ही बनने वाला है। सबसे पहले हम लोग cut off देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग वो सारा चीज डिस्कस करेंगे। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे cut off के, तो जनरल के दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जनरल स्टूडेंट के अगर मेल में दोस्तों, मेल फीमेल सभी का अलग अलग यहाँ पे पोस्ट आया था दोस्तों, मेल का अगर बहत्तर से चौहत्तर के बीच में अगर नंबर आ रहा है, इसके आसपास नंबर आ रहा है तो आप लोग सेफ़ जोन में दोस्तों, सेफ़ स्कोर में है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहत्तर से चौहत्तर नंबर किसी के आसपास आपको जो है cut off जाने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे सीट की संख्या कम है और स्टूडेंट आप लोग देख ही चुके होंगे, क्योंकि एक दिन में एग्जाम हुआ था तो ऑन एन एवरेज स्टूडेंट की संख्या भी मतलब उतना भी ज्यादा नहीं था दोस्तों, ठीक है, लेकिन cut off एक्सपेक्टेड इतना ही जा सकता है। फीमेल की बात करते हैं पैंतालीस से पचास अगर नंबर आ रहा है अगर जनरल का, तो इनका भी सेफ स्कोर है। बीसी कैटेगरी की बात करते हैं, मेल का सत्तर से चौहत्तर के बीच में अगर नंबर आ रहा है तो आपका भी सेफ स्कोर है। फीमेल में चालीस से पैंतालीस के बीच आ रहा है तो आपका भी सेफ स्कोर है। आप लोग पीईटी में लग जाइए अब जो है, क्योंकि पीईटी के बेसिस पे आपको मेरिट बनने वाली है। ईबीसी की बात करते हैं, मेल कैंडिडेट का छियासठ से अड़सठ नंबर आ रहा है तो आपका भी सेफ स्कोर है। फीमेल कैंडिडेट में अड़तीस से चालीस नंबर आ रहा है तो आपका भी सेफ स्कोर है। बात करते हैं एससी कैटेगरी का, एससी कैटेगरी में मेल का साठ से पैंसठ नंबर आ रहा है तो इनका भी सेफ स्कोर है दोस्तों। फीमेल में पैंतीस से अड़तीस नंबर के बीच में आ रहा है तो इनका भी सेफ स्कोर है, फिजिकल में लग जाइए, ठीक है। एसटी कैटेगरी की बात करते हैं, मेल में पचपन से साठ नंबर आ रहा है तो इनका भी सेफ स्कोर है। फीमेल में तैंतीस से पैंतीस के बीच में आ रहा है तो इनका भी सेफ स्कोर है। डब्ल्यूबीसी कैंडिडेट की बात करते हैं दोस्तों, जो कि अलग ही इनका जो है रिजर्वेशन बिहार में मिला हुआ है, तो फीमेल में दोस्तों बात करते हैं पैंतीस से चालीस नंबर आ रहा है तो इनका भी सेफ स्कोर है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करते हैं, मेल का पैंसठ से सत्तर के बीच में आ रहा है तो इनका भी सेफ स्कोर है। फीमेल में पैंतीस से चालीस आ रहा है दोस्तों तो इनका भी सेफ स्कोर है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का। ये हम लोग दोस्तों Expected cut off एनालिसिस करने के बाद देख रहे, यहाँ पे आप लोग को डिसाइड करके बता रहा हूँ दोस्तों, जिसका एग्जाम दो फरवरी दो हज़ार बीस को हुआ था, इसके आसपास में नंबर आ रहा है दोस्तों, तो आप लोग फिजिकल में लग जाइए, क्योंकि आपको फिजिकल के बेसिस पे ही मेरिट बनने वाली है, ठीक है। हम लोग एनालिसिस करके Expected Cutoff इतना हम लोग डिसाइड किए हैं दोस्तों, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे आप लोग को जो जो एडवर्टाइजमेंट आया था दोस्तों, इस एडवर्टाइजमेंट में जो है देख सकते हैं पे ग्रेड भी अच्छा खासा बावन सौ से दो हजार बीस हजार दो सौ दोस्तों, जो कि उन्नीस सौ पे ग्रेड पे है, जो कि उन्नीस हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ तक इसका सैलरी मिलने वाला है। एक तरह से देखा जाए तो Bihar police की तरह है दोस्तों ये भी, और Bihar police के अंतर्गत ही आया है, आपको पता भी होगा। देख सकते हैं हम लोग बात करते हैं यहाँ पे इसका जो है आपको मेरिट कैसे तैयार होगा दोस्तों, मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा, उसके बाद हम लोग देखेंगे इसका रिजल्ट कब तक आने की उम्मीद है। आपको पता होगा लिखित परीक्षा अंतिम मेधा सूची का आधार नहीं है दोस्तों, एज ए Bihar police की तरह है। लिखित परीक्षा केवल शारीरिक दक्षता पास करने के लिए क्वालिफाइंग नेचर है। सीधी सी बात हुआ कि आप लोग लिखित परीक्षा के आधार पर आप सिर्फ पीईटी में जा सकते हैं, जैसा कि Bihar police में है, ठीक है। आपको मिनिमम थर्टी परसेंट अंक जो अगर लाइएगा, तो थर्टी परसेंट से अगर कम लाइएगा दोस्तों तो आपको जो है असफल घोषित कर दिया जाएगा। मिनिमम थर्टी परसेंट जो है रखा गया है और उससे ऊपर ही आपको लाना है, ठीक है।
बात करते हैं यहाँ पे पांच गुना जो रिजल्ट दिया जाएगा पीईटी के लिए, ऑलरेडी मैं आपको डिस्कस कर दिया हूं। कैसे इसका जो होगा दोस्तों पीईटी कैसे होगा, physical process कैसे होने वाला है, वो चीज को देखिए। टोटल हंड्रेड नंबर का physical process होगा। सबसे पहले दौड़ होगा जिसमें पचास अंक का होने वाला है दोस्तों। समान कोटि पुरुषों के लिए एक मील जो कि वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर यानी सोलह सौ मीटर होता है। सोलह सौ मीटर के लिए अधिकतर छह मिनट का समय दिया जाता है। पांच मिनट से कम समय में अगर दौड़िएगा तो आपको पचास अंक दिया जाएगा। पांच मिनट से पांच मिनट बीस सेकंड तक दौड़िएगा तो आपको चालीस अंक दिया जाएगा। पांच मिनट बीस सेकंड से पांच मिनट चालीस सेकंड तक दौड़िएगा तो आपको थर्टी अंक दिया जाएगा। और वही पांच मिनट चालीस सेकंड से छह मिनट तक दौड़िएगा तो आपको थर्टी अंक, ट्वेंटी अंक दिया जाएगा, यानी बीस अंक दिया जाएगा। और छह मिनट से अधिक समय लीजिएगा तो आपको डिस्क्वालीफाई घोषित कर दिया जाएगा, असफल घोषित कर दिया जाता है छह मिनट से ज्यादा समय लेने पे। अगला होता है महिलाओं के लिए दोस्तों एक किलोमीटर का दौड़ होता है, इसके लिए अधिकतम पांच मिनट का समय दिया जाता है। चार मिनट से कम में अगर दौड़िएगा तो आपको पचास अंक दिया जाएगा। चार मिनट से चार मिनट बीस सेकंड तक दौड़िएगा तो आपको चालीस अंक दिया जाएगा। चार मिनट बीस सेकंड से चार मिनट चालीस सेकंड तक दौड़िएगा तो आपको थर्टी अंक दिया जाएगा। चार मिनट चालीस सेकंड से पांच मिनट तक दौड़िएगा तो आपको ट्वेंटी अंक दिया जाएगा। और पांच मिनट से अधिक समय लीजिएगा तो आपको असफल घोषित कर दिया जाएगा। अगला है आता है दोस्तों, दूसरा जो आता है वो गोला फेंक का आता है। गोला फेंक पच्चीस नंबर का होता है। ये सभी कोटि पुरुषों के लिए सोलह पाउंड का गोला होता है दोस्तों, जो कि गोला न्यूनतम सोलह फीट तक आपको फेंकना होता है। सोलह फीट से सत्रह फीट फेंकिएगा तो आपको नौ अंक दिया जाएगा। सत्रह फीट से अठारह फीट फेंकिएगा तो आपको तेरह अंक दिया जाएगा। अठारह फीट से ज्यादा और उन्नीस फीट तक फेंकिएगा तो आपको सत्रह अंक दिया जाएगा। उन्नीस फीट से पच्चीस फीट तक फेंकिएगा तो आपको इक्कीस अंक दिया जाएगा। और बीस फीट से ज्यादा फेंकिएगा तो आपको पच्चीस अंक दिया जाएगा। और सोलह फीट से कम फेंकने वाले पुरुष अभ्यर्थी को असफल घोषित कर दिया जाएगा। बात करते हैं महिलाओं के लिए क्या रखा गया है दोस्तों। सोलह पाउंड का, बारह पाउंड का इन लोगों का गोला है और बारह फीट तक फेंकना होता है मिनिमम। बारह फीट से तेरह फीट फेंकिएगा तो आपको नौ अंक दिया जाएगा। तेरह फीट से चौदह फीट फेंकिएगा तो आपको तेरह अंक दिया जाएगा। चौदह फीट से पंद्रह फीट फेंकिएगा तो आपको सत्रह अंक दिया जाएगा। पंद्रह फीट से सोलह फीट फेंकिएगा तो आपको इक्कीस अंक दिया जाएगा। सोलह फीट से ज्यादा फेंकिएगा तो आपको पच्चीस अंक दिया जाएगा। और बारह फीट से कम फेंकने वाले महिलाओं को असफल घोषित कर दिया जाएगा। थर्ड राउंड आता है दोस्तों ऊंची कूद का, ठीक है। ऊंची कूद अधिकतम पच्चीस अंक का होता है दोस्तों। सभी कोटि पुरुषों के लिए न्यूनतम चार फीट जो है यहाँ पे रखा गया है। चार फीट अगर कूदकिएगा तो आपको तेरह अंक दिया जाएगा। चार फीट चार इंच कूदकिएगा तो आपको सत्रह अंक दिया जाएगा। चार फीट आठ इंच कूदकिएगा तो आपको इक्कीस अंक दिया जाएगा। पांच फीट कूदकिएगा तो आपको फुल मार्क्स जो कि मिलता है पच्चीस अंक दिया जाएगा। और चार फीट से कम कुदकने वाले पुरुष अभ्यर्थी को असफल घोषित कर दिया जाता है।
अब आते हैं महिलाओं के लिए क्या है दोस्तों, न्यूनतम तीन फीट है। तीन फीट को देखिएगा तो आपको तेरह अंक दिया जाएगा। तीन फीट चार इंच को देखिएगा तो आपको सत्रह अंक दिया जाएगा। तीन फीट आठ इंच को देखिएगा तो आपको इक्कीस अंक दिया जाएगा और चार फीट को देखिएगा तो आपको पच्चीस अंक दिया जाएगा, ठीक है। और तीन फीट से कम को देखने वाले महिलाओं को असफल घोषित कर दिया जाता है, ठीक है। आपको इसी तीनों के बेसिस पे आपको मेरिट मेधा सूची तैयार होगा दोस्तों। इसी के बेसिस पे जो है आपको मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, जिसमें आता है शारीरिक दक्षता के अंतर्गत दौड़, ऊंची कूद और गोला फेंक। इसी तीनों के बेसिस पे आपको मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। और बाकी जो है जो दोस्तों जिस तरीका से Bihar police का जो बनता है सेम उसी तरीके से आपको मेरिट इसमें भी बनने वाली है। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसका जो है बात करते हैं शारीरिक मापदंड में दोस्तों, यहाँ पे ऊंचाई और सीना के लिए कोई अंक दे नहीं होगा, परंतु विवाहित है पुरुष नहीं करने वाले अभ्यर्थियों को असफल घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। ऊंचाई के लिए दोस्तों यहाँ पे अनारक्षित समान वर्ग पुरुष एवं पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखा गया है। बाकी सभी वर्गों की महिलाओं के लिए न्यूनतम 155 सेंटीमीटर रखा गया है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति पुरुष के लिए 160 सेंटीमीटर रखा गया है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष के लिए न्यूनतम एक सौ बासठ सेंटीमीटर रखा गया है। ऊंचाई हाइट की बात करते हैं। बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों सीना की जो है सिर्फ पुरुषों के लिए होता है। अनारक्षित पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर, फुला करके छियासी सेंटीमीटर और फुलाने के बाद सीना की माप में कम से कम पांच सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए मिनिमम, ठीक है, पांच सेंटीमीटर का डिफरेंस होना चाहिए। बात करते हैं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति पुरुषों के लिए बिना फुलाए उनासी सेंटीमीटर एंड फुला करके चौरासी सेंटीमीटर, और इन लोगों के लिए भी जो है पांच सेंटीमीटर का डिफरेंस जो है फुला करके सीना और बिना फुलाए हुए सीना में जो है पांच सेंटीमीटर का अंतर डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। महिलाओं के लिए सीना का माप नहीं होता है दोस्तों। बात करते हैं चिकित्सा मेडिकल के बारे में दोस्तों। चलन दस्ता सिपाही के पद पर नियुक्त में पूर्व सभी चयनित अभ्यर्थियों को चिकित्सीय परीक्षण, चरित्र एवं पूर्वतः सत्यापन नियुक्ति पदाधिकारी राज्य परिवहन आयुक्त बिहार द्वारा सरकारी प्रावधान के अनुसार कराया जाता है। यानी जिसका मेडिकल प्रोसेस जो भी होता है दोस्तों, जिसमें जिसका जो है राज्य परिवहन आयुक्त बिहार सरकार के द्वारा सरकारी जो उसका मेडिकल होता है वहीं पे कराया जाता है दोस्तों। प्रतिकूल प्रतिवेदन प्राप्त होने एवं अथवा अभ्यर्थियों द्वारा तथ्यों को छुपाने, छुपाए जाने की स्थिति में अभ्यर्थियों को जो है नियुक्ति के लिए आयोग घोषित कर दिया जाएगा। कहने का मतलब आपको सीधी सी बात हुआ, जिसका जो मेडिकल प्रोसेस बहुत ही सिंपल होता है दोस्तों, नॉर्मल मेडिकल होता है, ठीक है, जो कि इसका जो है ऑफिशियल यहाँ पे सरकारी प्रावधान के अनुसार कराया जाएगा। ऑफिशियल जो कि सरकारी मेडिकल होता है दोस्तों वहीं पे कराया जाता है, ठीक है। हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसका एग्जाम को लेकर के, तो एग्जाम जो है एग्जाम का भी दोस्तों ऑफिशियल कहीं कुछ इसका आया नहीं है दोस्तों, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि यहाँ पे मैं देख रहा हूँ दोस्तों MOBILE SQUAD का जो दो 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 हज़ार बीस का एग्जाम हुआ था, अभी रिलीज सुन कहीं कहीं लिख रहा है दोस्तों। ऑफिशियल अभी कोई अपडेट नहीं जारी किया गया, ऑफिशियल वेबसाइट पे भी नहीं जारी किया गया दोस्तों, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली हम लोग मान सकते हैं मई जून तक आने की पॉसिबिलिटी है दोस्तों। लेकिन मैं जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ एनालिसिस यहाँ पे आप लोगों को बताया हूँ दोस्तों, इसका जो है अगर इसके आसपास भी अगर आपका नंबर आ रहा है तो आप लोग फिजिकल में लग जाइए, क्योंकि फिजिकल के बेसिस पे ही आपको मेरिट बनने वाली है। हम लोग ऑलरेडी एडवर्टाइजमेंट ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में हम लोगों ने देख लिए हैं दोस्तों, ठीक है। अगर इसके आसपास भी नंबर आ रहा है तो आप लोग फिजिकल में लग जाइए, क्योंकि फिजिकल के बेसिस पे ही मेरिट बनेगा। तो आप लोग कंटिन्यू इस चैनल को फॉलो करते रहे। आशा करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए बेहतर लगा होगा दोस्तों। तो वीडियो को सभी लोग लाइक शेयर जरूर कर दें, क्योंकि ये बिहार का एजुकेशनल चैनल है और यहाँ पे बिहार से रिलेटेड महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन पल टू पल अपडेट आप लोगों को के लिए कराया जाता है, ठीक है। जब भी इसका जो है रिजल्ट वगैरह जो भी आएगा दोस्तों, ऑफिशियल वेबसाइट जो है C S B C B A H dot N I C dot in पे ऑफिशियल वेबसाइट पे आता है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।